अगर आप अपने बोडी को fitness रखना चाहते हैं या आपके दिमाग में ऐसा ख्याल आता है कि मैं दूसरों की तरह मेरा बोडी फिट हो देखने में अच्छा हो तो आपको हर दिन exercise करनी पड़ेगी और रसी कुदने से अच्छा exercise कोई भी नहीं है आज हम आपको रसी कुदने क अगर आप हर दिन रसी कुदने तो आपको अनेक लाब होंगे हैलो दोस्तो आपका स्वागा तो आपके अपने ब्लोग में health and beauty 21 में दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि रसी कुदने के फायदे के पूरी जानकाई लेना चाहते हैं तो प्लीज वीडियो को बीना skip कियो पूरा खास कर जब आप रसी कुदते हैं जब आप रसी कुदेगा उस समय आपको ज्यादा फोलो करना हो ताकि आपको कोई नुकसान नहोगा तो चलिए बिना देर की हों और वीडियो को बीना लमबे की हुए पहले हम आपको बता दे कि रसी कुदने के क्या क्या benefit है क्या क्या फा मजबूथ होती है रसी कुटने से हमारे पेरों कि सारी नशों में अच्छे से खूण जाता है जिसे हमारे दिमाग तक इसका असर होता है और हमारे बाल भी अधिक काले होते अगर आपके बाल सफ़ेद वोने लगे हैं और जड़ते भी हैं तो कुछ दिनों में आपको इसका असर दिखने को मिलेगा रसी कुदने से हमारे पंजे मजबूत होते हैं जिसे हमें अधिक दोडने सो कोई परशानी नहीं होती है अगर आप डेली रसी कुदते हैं तो हमारी सातल जीने आप पड़ भी कहते हैं वो एक अच्छा अकार ले लेती है जिनमें उसके अंदर जो चर्वी होता है और पसीने के जरियों बाहर निकल जाता है अगर अपनी छाती के एक्ष्टा फेट को कम करना चाहते हैं आपको जरूर रसी कुदना चाहिए एवरी डे रसी कुदने के फाज़े तो हमने बता दी अब हम आपको रसी कुदने समय आपको क्या सालधानी बरतनी चाहिए उसके बारे हम बात करने वाले हैं तो आपको इन्हें जरूर फोलो करना चाहिए नई तो आपको परशानिया हो शकती है अगर आपके पैरों में कमजोरी है यानि अगर आपके पैरों में दर्द रहता है तो आपको इस exercise को कम करना है शुरू में कुछ दिनों तक जैसे आप पहले दिन 10 बार रसी कुदते हैं नेक्स टाइम आप 20 बार रसी कुदते हैं यानि कि एक एक एस्टेप करके आगे बढ़ें अगर आपके पैर में कभी भी मोच आई थी और वह काफी समय तक ठीक नहीं हुई तो आपको अराम से रसी कुदना है रसी कुदने के लिए हमेशा सतल के जोड़ों की मालिस करें सरसोत तेल से और फिर उन्हें धोलें रसी कुदने के लिए अच्छे जूते पेने जिसे आपके पैरों की परसानी ना हो आपके जूतों की तल्वे भी मजबूत होने चाहिए जहां पर आप रसी कुदने का इस्थान बनाएं वहां साफ सुतरा होना चाहिए वहां कोई कंकर फथर नहीं होना चाहिए ताकि आपके पैरों के नीचे ना आए तो यह कुछ सावधानिया थी जो आपको जरूर फोलो करने चाहिए नहीं तो आपको काफी फरसानिया हो सकती अगर आप अच्छे से जगह का चुनाओ नहीं करते और उसे जगह को साफ सुतर नहीं रखते तो आपके पैरों में चोट लग साती है और इस कारण आप लंबे समय तक रसी नहीं कुछ सकते हैं अगर आपकी लंबाई कम हो तो आपको जरूर रसी कुदना चाहिए लेकिन अगर आपके पैरों में कोई समस्या हो तो आपको रसी नहीं कुदनी चाहिए जैसे कि पैर में चोट लगी हुई हो और थोड़ी बहुत दुखती हो या आपके पैरों में लंबे समय या पहले कभी आपको पैरों मोच आया हो और अभी ठीक नहीं हुई हो तो आपको रसी कुदने की कोई जरूरती आप पहले अपने पैर की मालिस कराए या पहले अपने पैर को अच्छे सब्सक्राइब ठीक कर ले उसके बाद अब रसी कुदने की तैयारी करें तो आई होप आप लोग के ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो फिरी लाइक करें सेर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलती रहें आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते है नेक्स वीडियो में जबते के लिए बाबाय दोस्तों